winding करने से ज़्यादा मुश्किल का काम होता है इसका कनेक्शन करना। चलिए हम इसके कनेक्शन को अच्छे से समझ लेते हैं। ये देखिए, यह मोटर है उषा कंपनी की, जिसकी winding कंप्लीट हो चुकी है। अब हम करने वाले हैं कनेक्शन, तो सोचा कि आपको समझा देते हैं थोड़ा सा कनेक्शन अंदर का कैसे होता है। देखिए, ये देखिए स्टार्टिंग की कॉइल है और ये वाली रनिंग की कॉइलें हैं, यानी कि दो कॉइल रनिंग की, दो कॉइल स्टार्टिंग की है। देखिए थोड़ा सा कलर भी चेंज है और स्टार्टिंग वाले छोरों को अलग कर लेते हैं, रनिंग वाले से हम कनेक्शन बताना स्टार्ट करते हैं। देखिए यह रनिंग की कॉइल है, इसमें से एक शुरू वाला सिरा यह निकला हुआ है और एक लास्ट वाला सिरा निकला हुआ है। इसी तरह से इस वाले रनिंग सेट का ये देखिए, ये शुरू वाला सिरा हो गया और ये लास्ट वाला सिरा हो गया। अब आपको क्या करना है, एक से तीन में कनेक्शन करना है। इसी तरह से इसमें भी देख लीजिए, स्टार्टिंग कॉइल में ये शुरू वाला और ये लास्ट वाला, और इधर से देखिए ये है शुरू वाला और ये लास्ट वाला। सेम टू सेम जैसा कि रनिंग का निकला हुआ है उसी तरह से स्टार्टिंग का भी निकला हुआ है। अभी हम रनिंग का कनेक्शन करेंगे, उसको स्टार्टिंग को छोड़ देते हैं अभी। ये देखिए ये शुरू वाला है, इसको छोड़ दीजिए आप, इसको बाहर निकालना पड़ेगा। और ये लास्ट वाला है, देख रहे हैं इस कॉइल का लास्ट वाला आउटर वाला और इस वाले कॉइल सेट के आउटर वाले के साथ में जोड़ना है ऐसे, इसका लास्ट वाला और इस वाले के लास्ट वाले के साथ में जोड़ना है। एक दो तीन ऐसे भी गिनेंगे तो एक से तीन में कनेक्शन जाएगा। ये देखिए, चलिए इसको जॉइंट लगा लेते हैं, फिर आपको बताते हैं। पहले तो इसके ऊपर का इंसुलेशन हटाएंगे, जो इसके ऊपर वार्निशिंग हुई है उसको पहले खरोंच करके हटाएंगे। ऐसे आप सोच रहे होंगे कि इसी को ऐसे जोड़ देंगे तो करंट फ्लो करेगा, करंट नहीं फ्लो करेगा। उसके ऊपर एक लेयर चढ़ी हुई है, इस तरह से सीधे स्लिप लेना है। ये देखिए, यदि आप moter winding करना चाहते हैं समरसीबल मोटर पंखा कूलर, तो आप हमारे वीडियो को लगातार देखिए, आपको बीच बीच में नई नई जानकारी मिलती रहती है, winding कैसे होती है, रिपेयरिंग कैसे होती है। ये देखिए, ऐसे स्लिप लगा लेना है अच्छे से। एक से तीन में इसका कनेक्शन होगा, यानी कि जिस कॉइल को आप ले रहे हैं उसका लास्ट वाले को लास्ट वाले के साथ में, ऐसा भी कर सकते हैं शुरू वाले को शुरू वाले के साथ में, कोई दिक्कत नहीं है। हम कर रहे हैं लास्ट वाले को लास्ट वाले के साथ में एक से तीन में कनेक्शन। या डबल पोल की मोटर है, zero point five H P Usha company की। ये देखिए फटाफट से जॉइंट लगा लेते हैं। ये देखिए इस तरह से दो स्लीव डाले हैं, एक मोटी और एक पतली। इसके जो छोर हैं ऐसे इस पॉइंट को इसमें घुसेड़ देंगे और ऐसे इसको ऊपर से ये वाली स्लिप चढ़ा देंगे। इसी तरह से इस वाले में भी करना। अभी दो छोर बचे हुए हैं, शुरू का और शुरू शुरू का इसको इस तरह से सिलाई कर देंगे। ये देखिए शुरू वाला है इस वाले कॉयल का और इस वाले कॉयल का भी शुरू वाला सिरा बचा हुआ है। ये देखिए दो सिरे बचे हुए हैं जिनको बाहर अभी हम निकालेंगे सीधा करके। चलिए इसका भी कनेक्शन कर लेते हैं। इसी तरह से करना है जैसा कि इसमें किए थे रनिंग कॉयल के एक सेट के लास्ट वाले पॉइंट को लास्ट दूसरी कॉयल के लास्ट वाले में जोड़े थे, उसी तरह से यहाँ देखिए यही स्टार्टिंग है, एक से तीन में इस तरह से कनेक्शन कर देंगे। यानी कि इस कॉयल सेट का लास्ट वाला सिरा उस कॉयल सेट के लास्ट वाले सिरे के साथ में जोड़ देंगे, एक दो तीन। जब एक दो तीन गिनेंगे तो केवल रनिंग रनिंग का कनेक्शन करेंगे तो रनिंग का गिनेंगे, स्टार्टिंग का करेंगे तो स्टार्टिंग का गिनेंगे। यानी कि जिस सिरे से कनेक्शन चालू करेंगे उससे तीसरे नंबर पर जुड़ेगा। चार चार वायर थे तो तुम चार वायर अंदर कनेक्शन हो गया, चार वायर बचेंगे, दो रनिंग के और दो स्टार्टिंग के, तो बाहर कॉमन बना दिया जाएगा और दो कैपेसिटर के बचेंगे, उसका कनेक्शन हो जाएगा। यदि वो भी नहीं आता कि जिसका कॉमन बाहर बनाते हैं उसका कनेक्शन कैसे होता है, तो वो भी देखिए हमारे चैनल पर वीडियो पड़ी है, देख सकते हैं। ये देखिए उसी तरह से इसको भी ज्वाइंट लगा देते हैं। यदि आपको थोड़ा सा ऐसे ही कनेक्शन का वीडियो देखना है तो ये इतना देख करके आप छोड़ सकते हैं वीडियो को। और यदि पूरा आप सिलाई वगैरह सब चीज़ देखना चाहते हैं तो वीडियो थोड़ा सा लंबा है, उसको पूरा देख लीजिए। सिलाई कैसे होती है, क्या क्या सावधानियां रखनी पड़ती है, क्या क्या कैसे। ये तो हो गई कनेक्शन की बात। यदि आपको केवल कनेक्शन देखना है तो आप इस तरह से देख करके आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए चार बचे हैं, दो रनिंग के और दो स्टार्टिंग के। इस तरह से स्लीप लगा लेंगे और ये चारों वायर को बाहर निकालेंगे जहाँ से कनेक्शन लीडें निकलती हैं वहीं से। ये देखिए, यदि आपको केवल इतना की ज़रूरत है, कनेक्शन देखना है, तो आप इसके बाद वीडियो छोड़ सकते हैं। और इस वीडियो में पूरा कनेक्शन, सिलाई, टेपिंग वगैरह सब बताया गया है। तो यदि आप पूरा देखना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं किस तरह से मोटर नई winding करने के बाद कनेक्शन होता है, सिलाई होती है और वार्निश कैसे होता है। इस तरह से आपको सूजा बना लेना है और धागा ले लेना है। ये ग्रीन सीट पेपर है सात नंबर का, इसके रनिंग और स्टार्टिंग winding के बीच में डालेंगे। ये देखिए इस तरह से सावधानी पूर्वक आपको डाल देना है, इसके बाद ही सिलाई करना है। रनिंग और स्टार्टिंग winding सटी ना रहे कहीं पर, नहीं तो हीट होगी, पता चला कि रनिंग हीट हो रही है या फिर स्टार्टिंग हीट हो रही है, उसकी वजह से दोनों winding ख़राब हो जाएंगी, मोटर जल जाएगी। इसलिए इसको सेपरेट पेपर डाला जाता है। इसको दोनों साइड में डाल लेते हैं फटाफट से, इस साइड में और उस साइड में कर देते हैं इसकी सिलाई। और इसकी जो चार कनेक्शन की लीडें हैं बाहर निकाले हुए हैं, एक रनिंग और एक स्टार्टिंग का मिला करके कॉमन बना देंगे, बाकी दो बचेंगे, एक रनिंग और एक स्टार्टिंग का, तो कैपेसिटर उस पर जुड़ जाएगा। ये है। चलिए फटाफट से सिलाई कर लेते हैं, फिर आपको बताते हैं।
देखिए इस तरह इसमें गांठी ऐसे मारे हैं जैसे पंखा कूलर में मारते हैं, तो बड़ी मोटर रहती है तो उसके लिए दूसरी वो है गांठ मारने का। चलिए फटाफट से देरी नहीं करते हुए सिलाई कर लेते हैं कंप्लीट। फटाफट फटाफट से सिलाई इसकी कर लेते हैं। पतला वायर है, ठोकने पीटने की बहुत ज़रूरत इधर उधर नहीं पड़ेगी। इसको टाइट भी कर लेते हैं सिलाई करने के बाद। इस तरह से धागा को काट देंगे। अब चलेंगे अपोजिट साइज में। इस साइज का तो सिलाई वगैरह कनेक्शन सब चीज़ कंप्लीट हो गया। इस साइड में भी इस तरह से पेपर लगा लेंगे और सिलाई कर देंगे। इसी तरह से आप भी मोटर की winding सीखना चाहते हैं, मोटर की रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और बताएं आप हमारी वीडियो को कहां से देख रहे हैं। देखिए दोस्तों, दोनों साइड की सिलाई कंप्लीट हो गई।